Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. जैसे कि आपने चैनल पे देखा होगा, learning videos already uploaded है। अगर आप बिल्कुल नए हैं, एकदम फ्रेश है, तो आपको पहले वीडियो से कौन सा software यूज़ करना चाहिए, कौन सा ये वो भी जो free software है वो मैंने बताया है, और कैसे यूज़ करना चाहिए वो भी बताया है इस वीडियो में। बाकी trading व्यू और चार्टिंग कैसे यूज़ करना है, कैसे आप trading व्यू के free वर्जन में भी अपना काम कर सकते हैं, वो भी इस वीडियो में ऑलरेडी मैंने बताया है। चार्टिंग में आप कौन से स्कैनर यूज़ करके आप अपना काम कर सकते हैं, वो भी इन वीडियो में मैंने बताया है। आज हम बात करेंगे वीसीपी के बारे में, और एक ऐसा वीसीपी जो नॉर्मल वीसीपी से अलग है, लेकिन उसको भी आप वीसीपी ही कहेंगे, क्योंकि नॉर्मली हम जो यूज टू है जिस वीसीपी के बारे में, वो वीसीपी ये होता है। और वीसीपी का full form volatility contraction pattern, जहां पे वॉलेटिलिटी स्टॉक की कम होती जाती है और फिर वहां पे एक बाय पॉइंट बनता है। हम एक एग्जांपल लेंगे, लेकिन ये मार्क मिनर्विनी का डाउ जोन्स के ऊपर एक ट्वीट है, जहां पे आप देखेंगे स्टॉक पहले नीचे, फिर उससे थोड़ा ऊपर रहता है, या हायर लो भी आप बोल सकते हैं, और फिर फाइनली वो ऊपर जाता है। तो ये स्टॉक की जो वॉलेटिलिटी होती है ऊपर से वो कम होती जाती है और फाइनली एक पॉइंट पे बाय बनता है। तो सबसे पहले जो रेगुलर वीसीपी है, मैं उसका एक एग्जांपल दिखाता हूं आपको, that is गति। अगर गति में जाके देखेंगे तो, और जिनको पता नहीं होगा कि रियल वीसीपी क्या होता है वो भी आपको समझ में आ जाएगा। आप गति में देखें तो यहां से जो ड्रॉप आया ऊपर से, वो ड्रॉप है 31% का। ये पूरा जो यहां पे जो कंसोलिडेशन किया स्टॉक ने, that is 31%। इसके बाद जो ड्रॉप आया वो ड्रॉप है अराउंड 20%। तो इसको भी हम अगर ड्रॉ कर दे तो that is around 20%। और जो लास्ट में देखेंगे आप that is around 14%। So normally जो मार्क मिनर्विनी का वीसीपी है, he will prefer to get into 2 digit। ये जो ड्रॉप है उसके बाद एक और ड्रॉप भी चाहेंगे वो, लाइक 15 नहीं, he will prefer to go like around 3, 5 और 7%। सो एक और यहाँ पे अगर होता अकॉर्डिंग टू मार्क मिनर्विनी तो ये सबसे बेस्ट रहता। So this is not that perfect example which Mark Minervini का अगर उसको डिफाइन कर पाएंगे, लेकिन this is how ये थॉट प्रोसेस होता है। अगर वीसीपी के बारे में जाना तो ये वीसीपी होता है कि भाई इन सिंपल वर्ड जब स्टॉक अपनी वॉलेटिलिटी ऊपर से नीचे जब वो रेंज उसकी कॉन्ट्रैक्ट होती जाती है, सो let's say ये 20% था, ये 11% है and that is 3%। So above this he will look it to buy, यहाँ पे वो बाय देखेंगे। सो ये ओरिजिनल जो वीसीपी जो मार्क मिनर्विनी ने जो ढूंढा था that is the VCP. ये उस टाइप का वीसीपी यहाँ पे भी आप देखेंगे एग्जाम्पल में तो ये भी आपको दिखेगा एक ड्रॉप, लेकिन ये जो सेकंड ड्रॉप है वो फर्स्ट ड्रॉप से थोड़ा कम है and then the third one is lesser than the second one. तो इस तरीके से इससे जो बनता है उसको हम कहते हैं VCP, that is volatility contraction pattern. तो आज मैं आपके साथ लेके आया हूं एक अलग एग्जाम्पल वीसीपी का जो बिल्कुल इस पैटर्न से अलग होगा, लेकिन उसको भी हम मानेंगे वीसीपी। अगर आप समझ सके तो वो आपके लिए बेस्ट होगा, because अगर वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन पैटर्न को वीसीपी कहते हैं तो मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूं। Let's go on to JK paper. तो अब आपको नोट करना होगा यहाँ पे, अगर आप वीसीपी समझना चाहते हैं, ये वीसीपी अगर आप समझना चाहते हैं तो आप यहाँ पे परसेंटेज चेंज जो रेट ऑफ चेंज होता है उसको समझना, उसको देखना। तो अब यहाँ पे नोट करिए, जेके पेपर का इस दिन की कैंडल का साइज है 11.67, another day 4.3, one more day 9.90। तो ये एक रेंज, बड़ा रेंज हो गया स्टॉक के प्राइस का। ये 3 दिन ये आप देख सकते हैं कि ये वॉलेटिलिटी ज्यादा है, इस 3 कैंडल्स में वॉलेटिलिटी ज्यादा है। लेकिन जैसे ही आप इस कैंडल पे पहुंचते हैं, इस कैंडल की वॉलेटिलिटी क्या है 0.18, रेट ऑफ चेंज देखिए यहाँ पे। सो ऑन 31 ऑफ मार्च जो कैंडल का परसेंटेज चेंज डेली का 11%, 9% होता था, वो थोड़े ही दिन में विथ लोवेस्ट वॉल्यूम, अगर आप वॉल्यूम नोट करेंगे तो with lowest volume smallest candle rate of change. तो ये क्या हुआ, अगर ये 11.67 then 9.90 and then 0.18, तो क्या यहाँ पे वॉलेटिलिटी कम हो रही है कि नहीं है, वीसीपी है कि नहीं है? ये भी अगर आप इसको वीसीपी बोलेंगे क्योंकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी कम हो रही है, तो क्या ये वीसीपी नहीं होगा? 11.67, 9.90 to 0.18 in few days with lowest volume. तो ये भी अगर ये वीसीपी है आपके लिए तो ये भी तो वीसीपी हुआ। ये दो कैंडल का रेंज देखिए और इस कैंडल का रेंज देखिए, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल आप देख सकेंगे। तो स्टॉक जो अप मूव में होंगे वहां पे आप मैक्सिमम टाइम ये चीज नोट करेंगे कि स्मॉलेस्ट कैंडल के बाद विथ लोवेस्ट वॉल्यूम वहां पे एक अप मूव बनेगा। इसके लिए आपको बहुत सारे स्टॉक देखने पड़ेंगे, लेकिन that is how you can look into stock. ये जेके पेपर का ही चार्ट है। अब हम आ गए हैं 21st 22 जून पे। एक और एग्जांपल फिर से देखेंगे, रेट ऑफ चेंज 4.97, 13.44, इसके बाद स्टॉक ड्रॉप टू 1.18। तो ये दो कैंडल के बाद लाइक से 497 is not that big, लेकिन यहां से अगर हम काउंट करें 13.44% से स्टॉक आ गया 1.18। अगर ये रेट चेंज से 1.18 आ जाता है तो क्या वो वहां पे वॉलेटिलिटी ड्रॉप हुई है कि नहीं हुई है? ऐसे एक और एग्जांपल लेते हैं चेन्नई पेट्रो का। ये स्टॉक है चेन्नई पेट्रो। अब यहाँ पे देखिए अगेन ऊपर देखना है, यहाँ पे जो रेट ऑफ चेंज होता है 15%, 6.74, उसके बाद 0.18, 1.7। तो अगर यहाँ पे 15.5%, 6.74, वहां से वॉलेटिलिटी ड्रॉप होके 1% के अंदर जा रही है। Is that not a VCP? यहाँ पे देखिए 9%, उसके बाद 8.37, 16.57। Okay, we are noting that now. यहाँ पे देखिए 837, नेक्स्ट कैंडल 16.57 और उसके बाद 0.24%, 2.50, 0.95, 3%। तो क्या ये वॉलेटिलिटी ड्रॉप हुई कि नहीं यहाँ पे? इसको आप वीसीपी बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? क्योंकि जो स्टॉक की रेंज 16% की थी वो ड्रॉप होके 1% तक पहुंच गई है, तो इसको भी आप बोलेंगे वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रैक्शन। ये भी यहाँ पे भी स्टॉक की रेंज एक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। Okay, next example Mirza International. अगर हम मिर्जा इंटरनेशनल में देखेंगे तो यहाँ पे देखिए कैंडल्स को 15.27, 10.59। आपको फिर से रेट ऑफ चेंज देखने के लिए आपको यहाँ पे देखना होगा, ऊपर यहाँ पे आप देखेंगे जहां पे आपको रेट ऑफ चेंज दिखेगा, जो high low open high low close के पास जो होता है, ये आपको देखना होगा। सो 15.27, 10.46, 10.51, 13.82, ये रेंज देखिए। इस 2 दिन की रेंज के बाद एक ड्रॉप देखिए यहाँ पे रेंज का 0.34, और उस दिन के बाद 30% move in 3 days because stock up trending था। यहाँ पे जस्ट वॉलेटिलिटी ड्रॉप हुई एंड सीरियस ड्रॉप। देखिए यहाँ पे जो स्टॉक 15% डेली मूव दे रहा था 15.27, let's say another day was 10.46 and the last day here the drop was the volatile. Regardless अगर वो स्टॉक प्लस था या माइनस था वो नहीं देखना हमें, बस वॉलेटिलिटी स्टॉक की रेंज कितनी थी, तो 0.34 that was the rate of percentage change था उस दिन का। तो सीरियस ड्रॉप 15, 10, 0.34। अगर यहाँ पे जो ड्रॉप होता है वीसीपी में, जो नॉर्मल वीसीपी आप बोलते हैं, अगर यहाँ पे 28%, 12% एंड then 5%, तो वो आपके लिए बाय बनता है। तो ये बाय क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि यहाँ पे भी तो वीसीपी है, यहाँ पे भी तो रेंज कॉन्ट्रास्ट हो रही है, यहाँ पे भी तो वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रास्ट हो रही है। तो इस तरीके से आपको देखना होगा। एक और एग्जांपल इसी चार्ट पे देखिए, यहाँ पे 10.51, 13.82, let's say 10.51, 13.82 और यहाँ पे ड्रॉप टू 1.07, 1.07। तो ये भी वॉलेटिलिटी में ड्रॉप आया कि नहीं आया यहाँ पे? और उसके बाद देखिए 3 दिन में जो मूव आया that is more than 24% in just 3 days। तो अगर आप ये वीसीपी ट्रेड करेंगे, अगर आप ये वीसीपी ट्रेड करेंगे तो then you will get more trades। क्यों? अगर आप फुल टाइम ट्रेडर होगे, अगर आपको ट्रेड करना आपका काम होगा, तो आप गति के चार्ट पे जाके देखेंगे तो किस वजह से मैं इस VCP, I am not against this VCP, लेकिन आपको ट्रेड्स कम मिलेंगे। वाई? Because ये पूरा स्ट्रक्चर रेडी होने में from June 28 to December, that means almost 6 months, 6 महीने तक ये सेटअप बिल्ड हुआ, उसके बाद आपको बाय करने का चांस मिला इन गति। लेकिन अगर जब आप चेन्नई पेट्रो, जेके पेपर और मिर्जा का सेटअप देखेंगे, वहां पे आपको चांसेस ज्यादा मिलेंगे। अगर देखा जाए तो दोनों सिचुएशन, ये भी एक वीसीपी है, यहाँ पे भी वॉलेटिलिटी कॉन्ट्रास्ट हो रही है, और जहाँ पे आप देखते हैं कि एक बड़े कैंडल के बाद रेट ऑफ चेंज के बाद एक छोटी छोटी कैंडल बनती है, लोएस्ट कैंडल बनते हैं, उसके बाद एक मूव आता है, that is also a form of VCP। दोनों वीसीपी ही बोलेंगे क्योंकि वॉलेटिलिटी तो दोनों जगह पे ड्रॉप हो रही है।
सो ये चीज़ मैं आपको बताना चाहता था। I hope कि वीडियो आपको पसंद आई हो। इसके रिगार्डिंग आपके कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। और एक बात ज़रूरी है कि अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही है तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, अपने दोस्तों के साथ चैनल का लिंक share करें, वीडियो share करें। That's it for today. Thank you for watching.